आपको बताने वाला हूं कि आपके पेज ले आउट जैसे मेन्यू में आप पेज सेटप टैप के अंदर कॉलम्स का यूज ब्रेक्स का यूज लाइन नमबर और हाइफनेशन कैसे दे सकते हैं तो देखे इसके लिए आपको अपने पेज पर कुछ content और लिखने होंगे सपोज मान लीजे मैं मेरे इस content को जो मेरे तीन paragraph लिखे हुए है मैं इसको columns की form देना चाहता हूं columns की form जैसे मान लीजे कि आपका page इस time पे केवल एक ही column में बटा हुआ है यानि कि केवल एक ही column के form में आपको दिख रहा है यह content है यह देखिए उपर से link के नीचे तक आपका एक ही column है अब इसको दो column में अगर आप separate करते हैं तो आपका content कुछ इस तरीके से बन जाएगा यानि कि इस page पर आप पहले यह first वाला column को feed करेंगे then after आपका next column feed होगा देखिए अब आप इसको करने के लिए क्या कीजिए इसको देखने के लिए आप इस content को यहां से कीजिए copy और इसको इसी के तुरंद बाद यहां पर कर दीजिए paste और एक बार फिर आप इसको लेजिए और कर दीजिए paste तो आपका यह पूरा एक page यहां पर भर जाता है और आप देखिए आपने एक page पर दोट column बनाकर तयार कर लिए हैं अब देखिए इस column को समझने के लिए मैं आपको line number तहले तुरंद बताऊंगा ठीक है line number continue मैं कर देता हूं यहां पर और यहां पर देखिए आपकी line number 1,2,3,4,5,7,9,10 और इस तरीके से so on आपका पहला column 39 row line number के साथ cover होता है उसके बाद आपका 40 number line से आपका next section स्टार्ट होता है यानि दूसरा column अब आप क्या कीजिए आपने column पे जाए column section पे आप कीजिए 3 जब आप 3 करते हैं तो आपके content को 3 हिस्सों में तोड़ दिया जाता है यानि कि आपका content जो है एक page पर 3 column की format में दिखाई देगा जो कि यह देखिए column number 1, column number 2, column number 3 तो इस तरीके से line number के जरीए आप समझ भी पा रहे होंगे कि यह क्या है अब आप देखिए इसमें line numbers का मैं एक और use बताता हूं इसमें line number पर click किजिए restart each page यानि कि हर page पर अलक line numbers start हो तो देखिए यहाँ पर यह page number 1 है page number 1 पर यह सब कुछ आपको normal दिख रहा है लेकिन page number 1 जैसे ही खतम होता और page number 2 जैसे ही start होता है आपका line number दुबारा से new आ जाता है तो line number option पर जाएए restart each section तो देखिए यहाँ पर अभी हमने sections distribute नहीं हुए थे तो इस वज़े से हमारा यह नहीं आया अधरवाई जैसे ही आपका कोई section divide होता है तब ही आपका line number change हो जाएगा ठीक है और इसके बाद आप इसे continue ही रहने दीजिए ताकि मैं आपको और सारे column के option बता सकूँ चलिए page number वापिस चलते हैं हम top पर और यहाँ पर हम column करते हैं left side में define अब देखिए यहाँ पर अभी यह left side में define नहीं कर रहा है तो हम इसे पहले undo कर लेते हैं अपने normal paragraph में इसे form कर लेते हैं sorry हम थोड़ा सा ज्यादा आ गया है हमें यह page चाहिए और यहाँ पर आप देखिए हमें अपने column को left side में कुछ define करने जा रहा हूं देखिए left side में यह वाला side होता है और यहाँ पर आप देखिए मेरे paragraph की situation कैसी है यानि मेरे left side का paragraph है वह चोटा दिख रहा है आपको और जो right side का है वह बड़ा दिख रहा है तो यहाँ ऐसी setting भी आप column के जरीए कर सकते हैं आपने बड़ी magazines में newspaper में ऐसी चीज़ें देखियोंगी column section में जाहिए आप कीजिए इसको right side तो आपका जहाँ जो paragraph मैंने select किया हुआ था जो section मैंने select किया हुआ था वह आप देखिए right side में छोटा हो गया है और left side आपका बड़ा हो गया है ठीक है तो इस तरीके से आप अपने column को divide कर सकते हैं one two three तो हम इसे ctrl a करते हैं column पे चलते हैं इसे two section में divide करते हैं यह देखिए two section में मेरा divide हो चुगा है तो line number और column section मैंने देखा अब मैं आपको break के बारे में समझाता हूँ break क्या use करता है देखिए break मैंने suppose माल लीजिए first paragraph पर यहां पर आकर मैंने click किया और अब मैं break करता हूँ क्या page जिया मैं page break करता हूँ तो मेरे पहले paragraph पर जहां तक मेरा पहला content लिखा था वह वहीं लिखा हुआ है और उसके बाद जो भी content था वह मेरा page break होने के कारण नीचे वाले section में या नीचे वाले page में वह दिखाई दे रहा है चलिए ऐसे करते हैं undo इसके बाद हम देखेंगे break option के column break के बारे में को और मैंने यहाँ पर column को break कर दिया अब आप content को select कीजिए और आप यहाँ पर break option में जाहिए text को wrap कर दीजिए वह text आपका wrap हो चुका है break में जाहिए text wrap से आप क्या कर सकते हैं और अगर यह आपके ज़्यादा काम के है भी नहीं आपके तीन main options यह काम के हैं तो यह तीनों options मैंने आपको करा दिये आप चलते है hyphenation के लिए तो hyphenation का मतलब क्या होता है hyphenation का मतलब होता है और यहाँ पर आप देखिए अब hyphenation यूज करने वाले हम तो hyphenation अगर आप यूज करते हैं तो automatic और manual यहाँ पर दो option आपको दिखाए देंगे अगर आप कर देते हैं इसे automatic तो देखिए on the insert tab the gallery गैलरी वर्ड पहले नीचे आ रहा था अब वो ऊपर है आधा और आधा नीचे और यहाँ पर hyphenation लग गया इसी तरीके से जो document था, document पहले नीचे आ रहा था अभी doc के जगे थी वहाँ पर तो doc आ गया और एक hyphenation के साथ UMENT नीचे आ गया तो यह है आपका hyphenation option तो अभी इस class के अंदर मैं आपको page layout के page setup को option को totally खतम करता हूँ और इसमें मैंने आपको columns, break, line number और hyphenation के बारे में बताया आप इनकी पहले practice कीजिए फिर next class के अंदर मैं आपको page background option को पूरा एक ही बार में complete करा हूँगा तब तक के लिए, bye